वेर बहादूर सिंग पीजी कॉलेज हर नही महुराओ गुरेपूर में स्वर्गे सुरींड बहादूर सिंग की प्रतिमा पर पुस्प अर्पित कर छट्वी पुनिती थी के उसर पर मुखी अती थी पूर्व केंडरी विति राजमंत्री राजसमा सांसस शुपताब शुकला ने कहा कि स्वर्गे सुरींड बहादूर सिंग और्फ गुड़ू बाबू एक कुसल विनम प्रवर्ति के व्यक्तित्व थे छेत्र के विकास के लिए उन्होंने अग्रनी योगदान दिया सक्षा के छेत्र में विकास करने के लिए प्रात्मिक से उच्छ सक्षर प्रमुक सुरींड बहादूर सिंग के सपनों को साकार कर रही हैं मलसी देवींड प्रताप सिंग ने कहा कि सुरींड बहादूर सिंग खजनी छेत्र के विकास के लिए अग्रनी योगदान दिये हैं जो कभी भुलाया नहीं जा सकता वह एक कर्मनिस्ट व्यक्तित्व के ध बहादूर सिंग ने कहा कि सुरींड बहादूर सिंग एक समाज सेवी के रूप में अपने जीवन काल में आसा है गरीबों की सेवा करते रहें तथा छेत्र में अपनी पहचान कुसल नतित्व के रूप में सद्यों तक जानी जाएंगे खजनी विधान सभा के विधाय कस्री राम चौहान ने कहा कि सुरींड बहादूर सिंग इस छेत्र में अपनी पहचान विकास पुरुस के रूप में स्थापित किये हैं जनता में उनकी छवी अच्छी है इस औसर पर अंसु सिंग ब्लॉक प्रमुक खजनी एवं धर्मपत्नी स्वर्गे सुरींड बहादूर सिंग ने कहा कि मैं अपने पती स्वर्गे सुरींड बहादूर सिंग के सपनों को साकार करने के लिए जीवन परियंते कारे सील रहूंगी इस औसर पर पूर्व PCFK अध्यक्ष एवं पूर्व जिला पंचयत अध्यक्ष गुलाप सिंग वाच्षेट्री अध्यक्ष डॉक्टर धर्मींद सिंग विधायक सह जन्वा प्रदीप शुकला प्रप्राइज विधायक महिंड पाल सिंग बासगाउं विधायक विमलीश पासवन DCFK चेर्मेन महंत सिंग पूर्व विधायक हजनी संत प्रशाद पूर्व विधायक सह जन्वा देव नारायन सिंग उर्फ जीम सिंग ब्लॉक प्रमुक प्रतिनीधी सह जन्वा विकास सिंग ब्लॉक प्रमुक बेलगाट पूजा सिंग उर्वा ब्लॉक प्रमुक प्रतिनी थी जुगनू दूबे ब्लॉक प्रमुख ब्रिजी शियादो चरगावा ब्लॉक प्रमुख वंदिना सिंग भाजपा के जिला उपाद्यक्ष हरकी शेराम तेपाठी कुलदीप तथा अन्य विधायक ब्लॉक प्रमुख छेट पंचैस सदस्य ग्राम प्रधान संचालन जगदीश शौरसिया भाशपा नीता ने किया तथा इस औसर पर कारेकरम को सफल बनाने में भक्ती दूबे सोनू सिंग संजय सिंग स्थेंद्र बहादूर सिंग शक्ति सिंग राम सिंग हनुमान सिंग बगहिल जै सिंग प्रचार एक के पी चौरसिया प्रियंका विश्विनात प्रिशाद महा विध्याले के प्रधाना अध्यापक छात्र चात्राओं तथा चेत्र के गर्मा निव्यक्ति मौझूद थे इस संबंध में गुरभपूर नियोस से बात करते वे हिंदु व्यवाहनी के पूरु प्रदीश महामंटरी इंजिनियर पी के मल और भाचबा के छेत्री अध्यक्ष एमल सी डॉक्टर धर्मेंद सिंग एवं पूर्व केंडरी वितिराज मंति श्युपताब शुक्ला ने कहा इंग मुद्ध पूर्दी वितिराज के अध्यक्याद पार भी आती हम उतिक एपन प्रदुद प्रदुद' गोरकोर से होकर सबोर उसर भृदेश हो यह धर्बती है पूरे हिंदुस्तान के कोने कोने में राम कौर यादो जी सिर्शनकर राम ते तो नहीं है यह बावजूज भी इस जेट के लोग जिसने लिए राणी धरांकिर बाठी जी से डिवेटर करता हो गोरो शाली कुल के एक सुपुत्र के रूप में पूरो जिनाध्यर्श आदर्डी स्री जनाधन किवाजी जी साइप सम्मानित मंच जब हम इसी कारिकर कुवारी बढ़ाते हुए हम समकी बीट में हम समकी अनिरावर गोरापुर ग्रामिल विदान स्रबाज चत्र के उंकार करने वाले लगातार शंगर्षों के पृति आदानी स्री देविताप सिंगी जो आप सब्सक्राइब आप सिंगर्षों के साथ स्वैंक को जोड़े रखेंगी आपके अंदर जो सेवा का संकल्प है यह संकल्प मजबूति इसके साथ समाज के अंतिम बेक्ति को आपके साथ छोड़े रखेगा मैं गुद्दुबाओं के प्रति अपनी विरम्रसुद हंजली व्यत करता हूं इसी ऐसे ही संकत पूर्षिति में कुसी नगर के सिगहागाओं में भी एक घटना हो गई है और मुझे वहां भी जाना है चानिस वर्ष कियाए में जाना एक कफिन बात है और वहां भी ऐसी पीरा सो परिवार भुजर रहा है इसलिए मैंने बिना समय गवाए बिना अप्तिवारी की पृतिक्षा की संजोजक महुले से आगरह किया मित्रो जैसा की आप सभी डाबते हैं हम लोग तो अगली पीडी के हैं किस से पहले परमादणी गुलाद सिंगी आगरी शुपता शुक्लदी चाहे हमारी कितने परिश्टोब हैं या परिवार इस तरह से जन्ता की सेवा करता आया है निश्चित है सुरणती का ना रहना गुत्थ भैया का ना रहना इस कमी को पूरा नहीं किया जा सकता है लेकिन हम पुरा देजी को आदर के साथ बड़े सर्मान के साथ एक हैंगे जो आपने अर्शू सिंगो आगे बढ़ाया बहु नहीं बेटे के रूप में कोई छेट का सेवा कर गई है अर्शू जी आगे ले जाएगी चुकि यहां भातर देने का समय नहीं है हम एक बार पुना गुटबहिया को बिनम सरदांजली अर्फित के और गरते हुए अपनी पाणी को भी राम देता हूँ अंजली पाएं बहुती दुखा जोड़ी बहुत घीड़ा दायक होती अर्वास परवास इनकी अक्तायू में इस्टिल होगे लोग जिरों ने अपने कारिकाल में उंचाईओं को चूने का प्रयाश किया था वै कुछ दिन और रह जा देता और ज्यादा होऊने को चूने का ध्रवर्शारी रखतें एफित अकफरवणिम सबस्टा कबाएं निष्टत दुखत और ज्यादा कश्ट और ज्यादा देती है करती अपने जीवन काल में इतना इसे कांग करता है इतने अच्छे कांग करते हैं उसकी अलफाथ में लोग उनको ठ्वरन करते हैं ज्यासे हैं वियाद करते हैं करते हैं अच्छे कांग किये जिसके कारण पुरा खेत रही नहीं पुरा इलाव मर्पाहत है तो बंजली की सवा इन मेले का शरूप जैखा दिखाई देता जो आता है वो जाता है जीवन का क्रम चलता रहता है जाय जाते हैं उसके कर्म उसकी फ्रेश्ट यादे उसकी छेवाएं और उसके दुरूप से भुडू बाबोरे जो छेवाएं दिया है काम किया है उनको आज के दिन हम सब्सक्राइब कर रहे हैं तो राजनितिक परिवार पुरे परदेश का देत्रित दुखिया है प्रवंचल में निकास की जाथाओं को लिखने का काम किया है प्रवंचल में जिस परिवार से आते हैं वह परिवार खजमी सहित्पुरे गोरपुर के विकास में सुरू से सत्बर रहा उन्ही के विकास को आगे बढ़ाते हुए यहां की ब्लाथ प्रवू स्रीमतियंसु सिंग जी का उन्ही के विकास को आगे बढ़ा रही है आप सभी जनता जरारदन को सह्यनवा विधान पवा की सरब से हार्दी का भिनेंदन करते हुए उनकी चाओं में सर्कास उमन अरपन करते हुए सभी को बहुत बहुत धन्याँएं दूसरी बार बारती जन्ता पार्टी से विधायग साथियों हम सीधे कारिकम चुकि बहुत देरी से विबलेश पासवान जी सी निवेदन करता हूँ कि आएं और अपने आदर्णी बड़तीयाची का जीवन अपने छेत्र के लोगों के विकास के लिए काफी संधर्स पूर्ण रहा उन्होंने छेत्र में अपने विकास चावफामाजिक न्याय की अस्थापना की जिससे कि आज तक उनका नाम बड़े ही आप लोगों के साथ बड़े ही आदर से ल लेकिन कहता है कि मनुषी का जीवन लंबा नहीं होना चाहिए, बढ़ा होना चाहिए. तो आदडी भहिया जी जितने के दिन हम लोगों के बीच रहे, उन्होंने अपने जीवन को बढ़ा जिया, लंबा नहीं चाहिए. इसलिए आज हुने लोगे से बीच वो प्रेणा सोथ है प्रेणा सोथ इसलिए कि उन्हों ने अपने सामाजी कारियों से अपनी कटी मेहनत से ऐसी सामाजी म्यार की अस्थापना की है जो सदियों तक खजनी ब्लाग में एक नजीर बनकर उपस भित रहेगा इसके लिए मैं बड़ भीया की दियुकंत आत्मा की शान्ती के लिए व्रापना करती हूं कहा जाता है कि इस्क्रिय और फुरुश में बड़ा भेश होता है इस्क्रिया कभी जुद्ध नहीं भन पाती हम पुद्ध इसलिए नहीं बन पाते क्योंकि हमारे उपर परिवार की समाज की जिम्मेदारिया रहती है इन सारी जिम्मेदारियों को निभाते हुए शिंती अंसु सिंची जो हमारी बड़ी बहन भी है और समाज के लिए आप लोगों के लिए आज ब्लाग प्रहु के पस बर्णा कर खजनी के लोगों की सेवा कर रही है उन्होंने एक पेड़ना अस्थाफित की है एक समाजिन्याई की अस्थाफना की है जो हम लोगों के लिए एक पेड़ना सोथ बनकर दुपरी हुई है कि वह कहीं से किसी प्रटार से कम नहीं है सचमुच मैं सबसे पहले स्वार की सुरेंदर भादुर सिंग जी बुटु भिया जो असमय इस परिवार को छोड़के चले गए उनके उनको बिनम्र सर्दाने लिए अर्पित करता हूं और सचमे विदायक बीदले सपाथवान जी जब मैं आया तो बोल रहे थे सचमे भ्यक्ति तीन प्रटार कर होते हैं एक होँ होता है जो अपने लिए जीते हैं दुसरा भ्यक्ति होता है जो अपने और अपने परिवार और अपने रिश़् 그게 है कि अपने परिवार के साथ साथ देश और समाज के लिए भी जीता है और उन्हें ही लोग हमें साथ अपने स्मिर्थियों में याद करते हैं उन्हीं में से एक नाम है इस परिवार से सुरंद्र बहादूर सिंग्जी का घुटूविया का जो एक बलाक्रमु के रूप में समाज सेवा करते हुए इस परिवार में स्वरगी बहादूर सिंग्जी के उस सेवा के कारे को आगे बढ़ने का जंकल उन्हें लिया था और इसलिए महान विचारक रवेदर्णार तैगोर जी ने कहा कि जिस देश के नौजवानों की आखों में गुद्काल का गौरों पर्समान की फीड़ा और भविष्य के सपने तैबते हैं वही देश प्रगत करता है वहादु शियल ने वहादु सिंगे बात हुआ चलों में पर उन्हों ने किया थे भारती जनता पार्टी का जो असासन दाया थो उनके उसी करतेकार्जों के ही आधार पर जो उतर प्रुदेश में बार्टी वर्टि मिल्ला पॉड़ी का असासर था तो ये बहादुर सींगी के नामपर एक जो नो के बार्वाज़़ान विश्विद्जाला का नाम में बहादुर के पुर्वालज़न विश्विद्जाला ही किया लिए उनकी सेवाओं को देखते हुए जानते होगे स्वफविक है कि ब्रत की सेवाओं कोई अन्त नहीं होता है अन्त इसनाते नहीं होता है कि अगर उसके सेवा जनहित में है समाजहित में है तो थोड़ी रहती है तो भी उसकी याद लोगों तक पहुचती है लोग उसकी याद करते है इसनाति उसका अंत नहीं होता है बहुत सोड़ात है थोड़ी रहत या बड़ी है और आज जब से हम सब लोग यहाँ बैठे है लोग अपनी अपनी बात को रखे हैं मैं जानता हूं कि मनुष्य का रहना ना रहना उसके अपने उपर दिरबढ़ नहीं होता है जीवन का कौन सा छड़ किसी स्थिती में होका इसकी जानकारी किसी को रहे है लेकिन मनुष्य क्या कर रहा है जरूर अबातुआ जानता है और इस सुनाते अच्छा कार्ज करता है तो सराना होती है अच्छा कार्ज नहीं होता है तो मनुष्य के जीते जीजी उसकी निंदा होता है लेकिन कभी-कभी जीते जी, उसके प्रभाव के कारणों तो चुप भी रहते हैं, तो न रहने पड़, उसके मन का जो विजार होता है, जो उद्गार होता है, वो आपने आप सपस्ठ हो जाता है, आज सुझेत महादूर सिंग जी नहीं है, लेकिन उनके कार्ज ऐसे रहे हैं कि सभी लोगों ने उसकी सराहना की है, सामाजिक सेवा के भाव को सराहा है, यहां जो जिए परह मीरे बज़ों के बन करने हैं, सामाजिक सेवार द्वार है, यहां मेरे बज़ों के सबसेख्या एक खाकर से नहीं है, काती इस समाजिक वर आइजनेटिक विरातर के तपन किर्दाव भी रहे आज के दिन उन्हें भावु सुनांची देखे हुए उनके तपन को साकार करने उसका मैंदा से आज करूंगी आप अपना समय देए आप सभी मश्याशनी साजी टिगार आज अपना समय देए और आप सभी को जो पाइजान में मौजूर हैं आप सभी को जहने बाद आप सभी का अबाद बनेंगर मुलका दीचि द्वार कर दो है कि इधर किए एंची पच्वा क्वादा जिक द्वारा रहा है इधर देखे चोची पजवनााम् सिकंगर इडाप इधर देखे चछर इधर इधर देखे चाची भूल जब नीचे आजा इसलाम जी है, माने विदाय कर, अप्सकान माहिंद पाल को जी है, आप तब से दिवेदाराइब सिवान कमलेश पासवान जी, मांग सिंग जी से, आप उस कंबल एक एक कंबल बितरून करके ही, आज स्वरेंद्र बाहदुर सेंगिर गुड़ो भाईया की चठवी पूर्णित थी, सुरेंद्र बाहदुर जी गुड़ो भाईया इस्च्टरब के बहुत ही जनता से जुड़ेवे बैकती थे, धरातल से जुड़ेवे जनता की बीचमण मेंगी बहुत बड़ी पहचान थी तो लोगों के दुख्वक के साथ ही थे और आज सर्दांजली उन्हें देने का मौका मुझे भी प्राप्त हुआ है आज और उनकी धर्णपत्ती स्रीमति अंसु सिंग्जी ने ये कारकर मायूच दिकर करके इस छेतर की जनता और उनके बीच का जो प्यार था उसको कार तो बाद में आती है पहले जन्पती सामने होता है तो उस जनता के दुख को उचित पटल पे ले जाने का कार वो करते थे सुरित भादुर जी और वही स्रीमति अंसु सिंग्जी कर रही हैं उनके सपनों को आगे बढ़ाएं आज यही सर्दांजली सची सर्दांजली य यहाँ पे कंबल वितरन तो यह जाड़े का समय है गरीब दुख्यों के बीच में इसकी आती आवा सकता जाड़े के समय होती है और यह एक कारकम है लेकिन इसके अलावा भी छेतर की जंता के हर दुख सुख में साथी वो बनी रहें और बनी रहती हैं यह भगवान से प्रा इस परिवार का सामाजिक जीवन से बहुत बड़ा नाता रहा है स्वर्गी वीर वहादूर सिंग जी का परिवार है और उन्हें की सुरेंदर बहादूर सिंग जी की ओने तिथी पर एक सरधान जली सभा का यहां पर आवे जन था उसी कारिक्रम में हम लोगों का आना हुआ है और उनको हम लोगों ने यहां पर बिनम्र सरधान जली दिया है कंबल बित्रन में है हां कोई उस वसर पर समाज सिवा में उनका हमेशा योगदान रहता था इसलिए बहुत सारे ऐसे गरीबों को कंबल बित्रन का कारिक्रम भी यहां पर आवे जी था स्रधान जली का अरकम है स्वर्गी सुरेंद बहादूर सिंग्जी का निश्चित रूप से मैं एमान करके चलता हूँ एक बलाक प्रमुक के रूप में उनका कार्ज बहुत ही सुव्यवसित रहा है परिवार के कभी मुख्या के रूप में उतर प्रदेश के ततकालीन मुख मंत्री बीर बहादूर सिंग्जी थे श्वेंद बहादूर सिंग्जी की पिता जिला पंचाज के अध्यक्स थे और आज उनकी पते अंसु सिंग भारती जनता पाट्टे के खजनी बलाग के अच्छंत सराहन ये रहे हैं और सी सराहनी निये का प्रड़ाम है कि आज4 घंटे से चलने वाली सभा में भी लोगं पूरी तो बैठे है RAM और आते ही चले जा रहे हैं तो एक और किशी व्यूक्ति के प्रतिगर्यौ ईत्यानिकिया हो, स्वामाजी सिवा करने का कार्ज किया हो पदपर रहते हुए जिसका नेवे अनुभों से लोगों को जोड़ा हो उस के कार्ज Rule में हम लोग सर्दानजरी दे लिए हैं उनको मैं अपना संर दास करता हूं और मैं विश्वास करता हूं कि इस परिवार को आगे ले चले काम अंसु सिंग जी करेंगी